प्यारे साथियों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में कक्षा दस हिंदी के अनिवार्य संस्कृत का देशभक्त चन्द्रशेखर नामक पाठ का हिंदी अनुवाद आपको लिख लिख करके बताने वाला हूं। देख सकते हो मैंने अपनी हैंड रिटन नोट्स ले रखी है। यहाँ पर एक एक गद्यांश का मैं आपको संदर्भ और हिंदी अनुवाद सब कुछ अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा कि आपको बोर्ड एग्जाम में कैसे हिंदी अनुवाद लिखना है, ठीक है ना। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले मैं आपको बुक में समझाऊंगा, उसके बाद अपनी नोट्स में दिखाऊंगा, ताकि आपका एक एक डाउट जो है वो क्लियर हो जाए, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो, देशभक्त चन्द्रशेखर का मतलब है देशभक्त चन्द्रशेखर, ठीक है ना। और ये चैप्टर दो दृश्यों में बांटा गया है। तो इसका पहला दृश्य देख लीजिए क्या है, स्थान, यानी किस जगह की यहाँ पर चर्चा की गई है वो सबसे पहले जान लेते हैं, ठीक है ना। स्थान माने स्थान, कहाँ का स्थान है, वाराणसी न्यायालय। न्यायालय मतलब क्या होता है, जहाँ पर न्याय किया जाता है, यानी न्याय का घर, जहाँ पर जज लोग बैठते हैं, ठीक है ना। तो इसको लिखेंगे वाराणसी का न्यायालय, ठीक है ना। और न्यायाधीशस्य पीठे, न्यायाधीशस्य पीठे मतलब न्यायाधीश के पद पर, न्यायाधीशस्य पीठे मतलब न्यायाधीश के पद पर एक दुर्धसा, दुर्दशा का मतलब है जिसे दबाया ना जा सके, ठीक है ना। दुर्दशा का मतलब है जिसे दबाया ना जा सके, यानी दुर्दमनीय, ठीक है ना, यानी जिसका दमन ना किया जा सके, यानी एक अदम्य पारसी का, पारसी का मतलब पारसी व्यक्ति, ठीक है ना। पारसी जो है किसी एक विशेष देश में, फारस नाम के देश में जो रहते थे उनको पारसी कहा जाता था, ठीक है ना। तो एक अदमनीय पारसी जो है तिष्ठति माने बैठा है, ठीक है ना। आरक्षकाः चंद्रशेखरम तस्य सम्मुखम आनयति, आरक्षकाः, आरक्षकाः मतलब सिपाही लोग, ठीक है ना। सिपाही जो है चंद्रशेखर को तस्य माने उसके, यानी जज के, सम्मुखम माने सामने, आनयन्ति माने लाते हैं। अभियोगः प्रारभते, अभियोगः माने मुकदमा, प्रारभते माने प्रारंभ होता है, ठीक है ना। चंद्रशेखर पुष्टांगा, पुष्टांग मतलब हष्ट पुष्ट अंग वाले हैं, गौरवर्णा मतलब गोरे शरीर वाले हैं, यानी गोरे रंग का उनका शरीर है। और षोडश वर्षीय किशोरा मतलब सोलह वर्ष के किशोर हैं, ठीक है ना। अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का अनुवाद मैं आपको स्क्रीन में लगा दिया हूँ, आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। यहाँ से यहाँ तक का मैं लिख करके आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ज़्यादातर यहाँ से यहाँ तक एग्जाम में नहीं आता, ठीक है ना। एग्जाम में यहाँ से आएगा आरक्षका से लेकर। तो अब अब आगे का पूरा मैं अपनी हैंड रिटन नोट्स में दिखाऊंगा, क्योंकि देख सकते हो आरक्षका से मैंने यहाँ पर लिखा है, ओके, कोष्ठक वाला मैंने यहाँ पर नहीं लिखा। तो यहाँ पर देखो आरक्षका का मतलब है सिपाही, ठीक है ना। अब सिपाही क्या कहता है, किससे कहता है, जज से। कह क्या कहता है, श्रीमन, यानी हे श्रीमान। यहाँ पर विस्मयादि बोधक लगा हुआ है, यहाँ पर हे, अरे या कुछ भी लगा सकते हो। तो हे श्रीमान, अयम माने यह, अस्ति माने है, चंद्रशेखरा माने चंद्रशेखर, यह चंद्रशेखर है। अयम राजद्रोही, यह राजद्रोही है, ठीक है ना। गत दिने माने पिछले दिनों में, अनेन एव, अनेन एव, ठीक है ना। तो इसका मतलब यही होगा अन एन यू, इसका संधि विच्छेद आप लोग करेंगे तो आपको मिलेगा। तो इसका मतलब ये होता है कि इसी के द्वारा ही, ठीक है ना, इसी ने ही, ऐसा भी आप कह सकते हो कि गत दिने माने पिछले दिनों, इसी ने ही, असहयोगिनाम माने असहयोगियों की, सभायाम माने सभा में, ठीक है ना, असहयोगियों की सभा में एक आरक्षक यानी सिपाही के, जिसका नाम क्या था, दुर्जय सिंह, ठीक है ना, दुर्जय सिंह के मस्तके यानी मस्तक पर प्रस्तर खंडेन यानी पत्थर के टुकड़े से प्रहार किया, ठीक है ना। प्रहार कृता माने प्रहार किया, येन माने जिससे दुर्जय सिंह जो है आहता माने घायल हो गए, जिससे दुर्जय सिंह क्या हो गए, घायल हो गए। एक बार फिर से बता देता हूँ, सिपाही क्या कहता है, श्रीमान यह चन्द्रशेखर है, यह राजद्रोही है, पिछले दिन इसी ने ही असहयोगियों की सभा में, असहयोगियों की एक सभा में, ठीक है ना, आरक्षक यानी एक सिपाही के दुर्जय सिंह के मस्तक पर पत्थर के टुकड़े से प्रहार किया, जिससे दुर्जय सिंह घायल हो गए। ओके, अब न्यायाधीश यानी जज जो पारसी व्यक्ति था वो क्या कहता है, तम बालकम विस्मयेन विलोकयन, तम माने उस, बालकम माने बालक को, विस्मयेन माने आश्चर्यचकित होकर, विलोकयन माने देखते हुए, ठीक है ना। यहाँ पर कोष्ठक में ही इसको लिखेंगे एग्जाम में, यानी उस बालक को यानी चन्द्रशेखर को क्या करता हुआ, आश्चर्यचकित होकर देखता हुआ। और फिर क्या कहता है, रे बालक, अरे बालक, तव किम नाम, तुम्हारा क्या नाम है, ठीक है ना, तेरा क्या नाम है, ऐसा भी आप लिख सकते हो, क्योंकि न्यायाधीश है तो वो जो बात जो करेगा उससे क्या कहेगा, तेरा क्या नाम है। तो चन्द्रशेखर क्या बोला, आजादा स्त्री भूया, स्त्री भूय मतलब स्थिर होकर यानी दृढ़ होकर या मजबूत होकर, ठीक है ना, यानी मजबूत स्वर में क्या बोलते हैं चन्द्रशेखर, आजाद नाम है मेरा, ठीक है ना, आजाद। तो न्यायाधीश क्या बोलता है, तव पितुः ना किम नाम, तुम्हारे पिता का क्या नाम है, किम माने क्या, तव माने तुम्हारे, पितुः माने पिता का नाम, यानी तुम्हारे पिता का क्या नाम है। तो चन्द्रशेखर कहते हैं स्वतंत्रा, स्वतंत्र नाम है, ठीक है ना। तो न्यायाधीश फिर क्या कहता है, त्वम कुत्र निवससि, निवससि माने रहना, कुत्र माने कहाँ, त्वम माने तुम, यानी तुम कहाँ रहते हो। तव गृहम कुत्रास्ति, तुम्हारा घर, गृहम माने घर, कुत्रास्ति माने कहाँ है, कुत्र अस्ति, कुत्र माने कहाँ, अस्ति माने है, यानी तुम्हारा घर कहाँ है। चन्द्रशेखर क्या कहता है, कारागार एव मम गृहम, कारागार माने जेल, जेल, एव माने ही, मम माने मेरा, गृहम माने घर है, यानी जेल ही मेरा घर है या कारागार ही मेरा घर है, ठीक है ना। तो न्यायाधीश क्या कहता है, स्वगतम, स्वगतम माने अपने मन में, ठीक है ना। यहाँ पर न्यायाधीश अपने मन में सोच रहा है, यानी जज जो है अपने मन में सोच रहा है। कीदृशा, कीदृशा माने कैसा, प्रमत्ता माने मत वाला है, स्वतंत्राय माने आज़ादी के लिए, स्वतंत्रता के लिए, अयम माने यह। वो सोचता है कि ये बच्चा जो है इतना छोटा है लेकिन आज़ादी के लिए कितना ज़्यादा, कीदृशा माने कितना भी कह सकते हो, कितना ज़्यादा भी कह सकते हो, कैसा भी कह सकते हो, यानी यह आज़ादी के लिए कितना ज़्यादा मतवाला है, ठीक है ना। अपने मन में वो सोचता है कि यार ये आज़ादी के लिए कितना ज़्यादा मतवाला है, यानी कितना ज़्यादा आज़ादी के लिए ये सोचने वाला है। प्रकाशम, प्रकाशम माने प्रकट करते हुए या कहते हुए, क्या कहता है वो, अतीव धृष्टा, अतीव धृष्टा उद्दंडश्चायम नवयुकम, नवयुकः अयम, यहाँ पर आप लोग इसका करेंगे संधि विच्छेद तो मिलेगा उद्दंड अयम, ठीक है ना, उद्दंड चा अयम, उद्दंड चा अयम, उद्दंडा चा अयम। तो उद्दंड माने उद्दंडी, ठीक है ना, उद्दंड उद्दंडी चा माने और, अयम माने यह, नवयुवक माने नवयुवक, यानी यह नवयुवक, यह नवयुवक, अयम माने यह, नवयुवक माने नवयुवक, अतीव माने अत्यधिक, धृष्टा, धृष्टा माने ढीठ, ठीक है ना, धृष्टा माने धृष्टा माने ढीठ, और चा माने और, उद्दंडा माने उद्दंडी है, ठीक है ना। यानी यह नवयुवक जो है अत्यधिक ढीठ और उद्दंडी है। अहम इमं पंचदश कासाघातान दंडयामि, अहम माने मैं, इमं माने इसे, पंचदश माने पंद्रह, कासाघाताम, कसाघातान माने क्या होता है, कोड़ों की, ठीक है ना, पंद्रह कोड़ों की, दंडयामी माने दंड, दंड देता हूँ, ठीक है ना, दंडयामी माने दंड देता हूँ। तो पंद्रह कोड़ों की दंड देता हूँ या सजा देता हूँ, ऐसा भी आप कह सकते हो। यानी वो क्या कहता है, अपने मन में सोचता है कि ये इस आज़ादी के लिए कितना ज़्यादा मतवाला है, फिर प्रकट करते हुए क्या कहता है कि यह अयम माने यह नवयुवक जो है अत्यधिक ढीठ और उद्दंडी है, मैं इसे पंद्रह कोड़ों की, कसाघातान माने पंद्रह कोड़ों की, कोड़ों की, ठीक है ना, दंडयामी माने दंड देता हूँ या सजा देता हूँ। तो चन्द्रशेखर क्या कहता है, नास्ति चिंता, ना माने नहीं, अस्ति माने है, चिंता माने चिंता, यानी चिंता नहीं है। चन्द्रशेखर क्या कहते हैं, कोई चिंता नहीं, चाहे जितने कोड़ों की सजा दो, ठीक है ना। तो अब देखो कैसे इसको लिखेंगे। आप लोगों को एक तरफ लिखना है आरक्षकः श्रीमन, दूसरी तरफ लिखेंगे नास्ति चिंता, डैश डैश कर देंगे ताकि पता चल जाएगा कि कहाँ से कहाँ तक का हिंदी अनुवाद हम लिख रहे हैं, ठीक है ना। संदर्भ देखो कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित देशभक्ता चन्द्रशेखरा नामक पाठ से लिया गया है। हिंदी अनुवाद देख लो, यहाँ पर लिखेंगे सिपाही, ठीक है ना, यहाँ पर इसे आप काले पेन से लिखना सिपाही को, ठीक है ना। सिपाही क्या कहता है, श्रीमान यह चन्द्रशेखर है, यह राजद्रोही है। पिछले दिन इसने ही असहयोगियों की सभा में एक सिपाही दुर्जय सिंह के मस्तक पर पत्थर के टुकड़े से प्रहार किया, जिससे दुर्जय सिंह घायल हो गया। अब न्यायाधीश को भी काले से लिखेंगे, ठीक है ना। न्यायाधीश यानी जज क्या कहता है, उस बालक को आश्चर्य से देखते हुए, अरे बालक या रे बालक तेरा क्या नाम है, ठीक है ना, क्वेश्चन मार्क। चन्द्रशेखर क्या कहता है, आजाद, दृढ़ होकर यानी मजबूती से, ठीक है ना, क्या कहते हैं, आजाद। तो न्यायाधीश कहता है तेरे पिता का क्या नाम है, चन्द्रशेखर कहते हैं स्वतंत्र। न्यायाधीश तुम कहाँ रहते हो, तुम्हारा घर कहाँ है, चन्द्रशेखर कहता है कारागार ही मेरा घर है। तो न्यायाधीश कहता है अपने मन में, ठीक है ना, यह स्वाधीनता के लिए कितना मतवाला है, ठीक है ना। प्रकट रूप में क्या कहता है, यह नवयुवक अत्यधिक ढीठ और उद्दंड है, मैं इसे पंद्रह कोड़ों की सजा देता हूँ, ठीक है ना। तो चन्द्रशेखर क्या कहते हैं, चिंता नहीं है भाई, कितनी भी सजा दो मुझे कोई चिंता नहीं, ओके। तो यहाँ से आपका जो है पहला गद्यांश पूरा होता है, जहाँ से जहाँ तक कि मैंने आपको हिंदी अनुवाद बता दिया है। अब यहाँ पर द्वितीय दृश्य शुरू होता है, ओके। अब द्वितीय दृश्य को समझना, दूसरा दृश्य यहाँ पर कोष्ठक वाला मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। मैं यहाँ से ही आपको लिख करके बताऊंगा, कोष्ठक वाला आपको स्क्रीन पर लगा दूंगा, देख लेना, ठीक है ना। तथा माने इसके बाद, दृष्टिगोचर माने दिखाई देता है, दृष्टि दृष्टिगोचरों माने दिखाई भवता माने देता है, ठीक है ना। <clears throat> भवता माने होता भी है, लिख सकते हो, ठीक है ना। इसके बाद दृष्टिगोचरो माने दिखाई, भवता माने होता है। कौपीन मात्र अवशेषा, संधि विच्छेद करो तो कौपीन मात्र अवशेषा आपको मिलेगा। तो कौपीन माने लंगोटी होता है, मात्र माने मात्र, अवशेषा माने बचा हुआ, यानी केवल इस शब्द का पूरा मतलब ये हुआ कि लंगोटी मात्र पहने हुए, ठीक है ना, यानी शरीर में केवल लंगोटी पहने हुए हैं। फलकेन माने हथकड़ियों में, ठीक है ना, फलकेन माने हथकड़ियों में, दृढ़म माने मजबूती से, बंधा माने बंधा हुआ, ठीक है ना, यानी हथकड़ियों में मजबूती से बंधा हुआ चन्द्रशेखर जो है। कसाहस्तेन, कसाहस्तेन माने हाथ में कोड़ा लिए हुए, कसाहस्तेन का मतलब ये है कि हाथ में कोड़ा लिए हुए। चंडालेन माने चंडाल के द्वारा, ठीक है ना, चंडालेन माने चंडाल से भी आप कह सकते हो, चंडाल से ही लिखेंगे, ठीक है ना, चंडाल से। अनुगम्य माना माने, अनुगम्य माना माने पीछे चलते हुए, ठीक है ना, अनुगम्य माना माने पीछे चलते हुए। कारावास के अधिकारी, कारावास का अधिकारी कौन होता है, जेलर जिसको कहा जाता है, ठीक है ना, कारावास का अधिकारी यानी जेलर जो है, चा माने और गंडा सिंह, ठीक है ना, जेलर का नाम क्या है, गंडा सिंह। तो पूरे का मतलब क्या हुआ, ठीक है ना। इसके बाद कैसे आपको लिखेंगे, देखिए मैं आपको बताता हूँ, ठीक है ना। इसके बाद लंगोटी मात्र पहने हुए, ठीक है ना, हथकड़ियों में बंधे हुए चन्द्रशेखर और हाथ में कोड़ा लिए हुए चंडाल के पीछे चलते हुए जेलर, ठीक है ना, और हाथ में, यहाँ पर आप लिखेंगे और हाथ में कोड़ा लिए हुए चंडाल के पीछे चलते हुए जेलर गंडा सिंह दृष्टिगोचरो भवता माने दिखाई देते हैं, ठीक है ना। एक बार फिर से देख लेना। तथा माने इसके बाद शरीर पर केवल लंगोटी मात्र पहने हुए, हथकड़ियों में बंधे हुए, हथकड़ियों में मजबूती से बंधे हुए चन्द्रशेखर, हाथ में कोड़ा लिए हुए चंडाल के पीछे चलते हुए जेलर अधिकारी, यानी जेलर या अधिकारी एक चीज ही है, ठीक है ना, यानी कारावास के अधिकारी गंडा सिंह दृष्टिगोचरो भवता माने दिखाई देते हैं। यानी तीन लोग आ रहे हैं, एक तो चन्द्रशेखर, दूसरा ये चंडाल, और तीसरे नंबर पर कौन है, कारावास के अधिकारी गंडा सिंह, ठीक है ना। अब देखिए गंडा सिंह जो है वो कारावास के अधिकारी हैं, तो वो क्या कह रहे हैं यहाँ पर, चांडालम प्रति मतलब चंडाल से क्या कहते हैं, हे दुर्मुख, दुर्मुख माने बुरे मुंह वाले या बुरे मुंह वाले, मुंह वाला जो है ये चंडाल को ही कहा जाता है, उसी का पर्यायवाची है। तो क्या कहते हैं, हे चंडाल, मम आदेश समकालम एव, मम मम माने मेरे आदेश के समकालम एव मतलब समय पर ही, ठीक है ना। कासाघात माने कोड़े से चोट पहुंचाना, कर्तव्य माने करना, कासाघात माने कोड़े से, कर्तव्य माने करना, या कोड़े से चोट कर्तव्य माने करना। क्या कहते हैं कि हे चंडाल, मेरे आदेश देने पर ही या मेरे आज्ञा देने पर ही, कसाघाता माने कोड़े से आघात, कर्तव्य माने करना, कोड़े से आघात का मतलब यह है कि कोड़े से उसको चोट पहुंचाना, ठीक है ना, कर्तव्य माने करना। हे चंडाल मेरे आज्ञा देने पर ही तुम कोड़े से इसको मारना, ये मतलब हुआ पूरा, ठीक है ना। अब चन्द्रशेखर से क्या कहते हैं, चंद्रशेखरम प्रति माने चन्द्रशेखर से गंडा सिंह क्या कहता है, रे दुर्विनीत युवक, अरे उद्दंड, दुर्विनीत माने उद्दंड, ठीक है ना, अरे उद्दंड युवक, हे या कह लो हे उद्दंड युवक, लभस्व इदानीम स्व अविनयस्य, स्व अविनयस्य, स्व अविनयस्य है ना, तो स्व अभिनयस्य फलम, लभस माने प्राप्त कर, इदानीम माने इद आनीम माने इस समय, स्वविनयस्य, स्व अभिनयस्य माने अपने अविनम्रता का, ठीक है ना, अपने अविनम्रता का फल प्राप्त कर। क्या कहते हैं कि अपने अविनम्रता का फल प्राप्त कर। हे हे उद्दंड युवक, अपनी अविनम्रता का फल प्राप्त कर या परिणाम प्राप्त कर। कुरु राजद्रोहम, और राजद्रोह कर, राजद्रोह कर, कुरु माने करो, राजद्रोहम माने राजद्रोह, यानी राजद्रोह कर। दुर्मुख हे चंडाल, कसाघातः एका, कसाघातः एका मतलब एक कोड़ा मारो, ठीक है ना, कसाघातः मतलब कोड़े से आघात करो, एका माने एक, यानी एक कोड़ा मारो, पूरा मतलब ये हुआ, ठीक है ना। दुर्मुखा चंद्रशेखरम कसया ताड़यति, और चंडाल जो है चन्द्रशेखर को कसया माने कोड़े से, ताड़यति माने ताड़ना करता है या मारता है या दंड देता है, ठीक है ना। और चंडाल जो है चन्द्रशेखर को कोड़े से मारता है। तो चन्द्रशेखर क्या कहते हैं, जयतु भारतम, यानी भारत की जय हो या भारत को जय हो, ठीक है ना। जयतु भारतम का मतलब है भारत को जय हो या भारत की जय हो। तो गंडा सिंह क्या कहता है, दुर्मुख हे चंडाल, द्वितीय कसाघाता माने दूसरे कोड़े का आघात करो, यानी दोबारा मारो इसको, ठीक है ना। द्वितीय कसाघाता माने दोबारा कोड़े से मारो या दूसरा कोड़ा मारो, ठीक है ना। तो दुर्मुखा पुनः ताड़यति, और दुर्मुखा यानी चंडाल जो है दोबारा ताड़यति माने ताड़ना देता है या दंड देता है, ठीक है ना। और ताड़िता चन्द्रशेखर पुनः पुनः भारतुम जयतु इति वदति, ताड़िता माने ताड़ित किए हुए या दंडित चन्द्रशेखर, यानी दंड जिसको दे रहा हो, जिसको दंड दिया जा रहा हो, यानी दंडित चन्द्रशेखर पुनः पुनः माने बार बार भारत माता की जय हो ऐसा कहते हैं, इति वदति माने ऐसा कहते हैं, ठीक है ना। एवं सा पंचदशक घा पंचदश कसाघातैः ताड़ितः, इस प्रकार, एवं सा माने इस प्रकार, वह पंचदश माने पंद्रह कसाघातैः माने कोड़ों की सजा को ताड़िता माने ताड़ित किए गए या दंडित किए गए। इस प्रकार उसको यानी चन्द्रशेखर जी जो हैं पंद्रह कोड़ों से पीड़ित किए गए या पंद्रह कोड़ों से क्या किए गए, पीटे गए, ठीक है ना। ऐसे भी आप लिख सकते हो, इस प्रकार वह पंद्रह कोड़ों से पीटे गए। यदा यानी जब चन्द्रशेखर कारागारात माने जेल से मुक्ता माने मुक्त होकर बहि माने बाहर आगच्छति माने आते हैं, यानी उनको उसके बाद जेल भेज दिया गया मारपीट कर, ठीक है ना। और जेल से आने के बाद का यहाँ पर वर्णन है। जब चन्द्रशेखर जेल से मुक्त होकर के बाहर आते हैं तब तदैव माने तभी सभी लोग, तो सर्वे जना माने सभी लोग, तम परितः वेष्टयन्ति, तम माने उनके, परितः माने चारों ओर, वेष्टयन्ति माने घेर लेते हैं, तब माने उनको, वेस्ट परितः माने चारों ओर से, वेष्टयन्ति माने घेर लेते हैं। जैसे वो जेल से बाहर आते हैं तो लोग उनको चारों ओर से घेर लेते हैं। बहवः माने बहुत से, बालका माने बालक जो हैं, तस्य माने उनके, पादयोः माने पैरों में, पतंती माने गिरते हैं, यानी बहुत सारे बच्चे जो हैं उनके चरणों में गिरते हैं।
तम मालाभि अभिनय अभिनंदयन्ति चा, तम माने उनको, मालाभि माने मालाओं से, मालाओं से अभिनंदयति माने आनंद जो है अभिनंदन किया जाता है, ठीक है ना। अभिनंदयति माने अभिनंदन करते हैं, ठीक है ना। अभि अभिनंदयति माने अभिनंदन करते हैं, चा माने और, और उनको मालाओं से अभिनंदयति माने अभिनंदन करते हैं। ओके, अब यहाँ पर देखो भाई चन्द्रशेखर क्या कहेंगे, किमिदम किम इदम क्रियते भवद्भि, भवद्भि माने आप लोग, किम माने क्या, इदम माने यह, क्रियते माने कर रहे हैं, कि आप लोग ये सब क्या कर रहे हैं। चन्द्रशेखर क्या कहते हैं, आप लोग ये सब क्या कर रहे हैं। वयम सर्वे भारत मातुः अनन्य भक्ताः, हम सब भारत माता के अनन्य भक्त हैं, ठीक है ना। वयम माने सब लोग, सर्वे माने सभी, यानी वयम माने हम सब, सर्वे माने सभी, हम सभी भारत माता के अनन्य भक्त हैं। तस्याह शत्रुणाम, तस्याह माने उसके, यानी भारत माता के, शत्रुणाम माने शत्रुओं, कृते माने के लिए, ठीक है ना, हम शत्रुओं के लिए यानी भारत माता के शत्रुओं के लिए, मदीयाह माने मेरा, यह, इमे रक्त बिंदवाह, इमे रक्त बिंदवाह अग्निस्फुलिंगाह भविष्यन्ति, इमे माने यह, रक्त की बिंदुआ माने रक्त की बूंदें, यानी मेरे खून की बूंदें जो है, अग्नि स्फुलिंगाह माने आग की चिंगारियां, ठीक है ना। अग्नि स्फुलिंगाह का मतलब क्या है, आग की चिंगारियां, भविष्यन्ति माने हो जाएंगी। क्या कहते हैं, यानी भारत माता के शत्रुओं के लिए, भारत माता के शत्रुओं के लिए मेरी यह खून की बूंदें जो हैं आग की चिंगारियां भविष्यन्ति माने हो जाएंगी, ठीक है ना। जयतु भारतम यानी भारत की जय हो, इति माने ऐसा, उच्चैः माने कहते हुए, उच्चैः यानी ऊंचे स्वर में, कथयन्ति माने कहते हुए, सर्वे माने सभी लोग, गच्छन्ति माने चले जाते हैं। ऊंचे स्वर में कहते हुए या नारा लगाते हुए, ठीक है ना, सभी लोग चले जाते हैं। एक तरफ लिखना है गंडा सिंघा और चांडाल प्रति, दूसरी तरफ भविष्यंति तक भी आपके एग्जाम में आ सकता है, यानी यहाँ तक भी आ सकता है और गच्छन्ति तक भी आ सकता है, इसलिए दोनों मैंने लिख दिया है। संदर्भ पूर्ववत हिंदी अनुवाद। गंडा सिंह क्या कहते हैं चांडाल से, हे दुर्मुख मेरे द्वारा आगे देते ही कोड़े लगाना। चन्द्रशेखर से, हे उद्दंड युवक अब तू अपनी उद्दंडता का फल प्राप्त कर, कर राजद्रोह। हे दुर्मुख एक कोड़ा मारो, ठीक है ना। दुर्मुख चन्द्रशेखर को कोड़े से मारता है। चन्द्रशेखर भारत की जय हो। गंडा सिंह हे दुर्मुख दूसरा कोड़ा मारो। दुर्मुख फिर से मारता है। पीटते हुए चन्द्रशेखर बार बार भारत माता की जय हो ऐसा कहते हैं। इस प्रकार वो पंद्रह कोड़ों से पीटे जाते हैं। जब चन्द्रशेखर कारागार से मुक्त होकर बाहर आते हैं तब सारों सारे लोग उन्हें चारों ओर से घेर लेते हैं। बहुत से बालक उनके पैरों में गिर पड़ते हैं और उनका मालाओं से अभिनंदन करते हैं। तब चन्द्रशेखर क्या कहते हैं, आप लोग यह क्या कर रहे हैं, हम सभी भारत माता के अनन्य भक्त हैं, उसके शत्रुओं के लिए मेरी ये रक्त की बूंदें आग की चिंगारियां हो जाएंगी। भारत को जय हो ऐसा उच्च स्वर से कहते यानी नारा लगाते हुए सब चले जाते हैं और यहाँ से आपका चैप्टर भी चला जाता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि रोजाना की ऐसी वीडियो अब तक सबसे पहले पहुँचेगी। मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।